हाई एवरिवान दिस भारतीन, मिल्कुन दू मैं चानल ड्रीमार्च सो हमने स्टार्ट किया हुआ है नुमेरिकल मैथोड जिसके अंडर हम नए-ने मैथोड सीख रहे हैं चाहिए कहा प्लस हो रहा है कौन सी वेल्य पुट करनी है उस फॉर्मुला के बारे में आपको 101 परसें शुरिटी होनी चाहिए तब जाके आपका वो मैथोड अच्छे से रेडी होगा सेकिंद्ध जीज आप जो भी मेथट कर रहे हो उसमें कैल्कॉलेटर यूस कर रहे हो जो भी कैल्कॉलेटर पे आंसर आ रहे है वो आपने क्या नॉट्बूक में नोटовой करना है यह बहुत बहुत इंपॉर्टन चीज़ इसको धियान लगना जब मैंने आपको second method करवाया था उसमें आपको मैंने बिल्कुल साथ-साथ calculator पर क्या लिख है वो भी note करवाया था और कैसे आपने उसको round off करके notebook पर लिखने वो भी समझाया था ध्यान से देख लो उस पार्ट को वहाँ पर calculator का use मैंने आपको बहुत अच्छे से कराए लिंक कि आप numerical method का कोई भी question easily कर सकते हो चीक है आप ध्यान दकना आपके पास calculator होना चाहिए ताकि आप मेरे साथ-साथ calculations करो सिर्फ वीडियो देखके formula देखके काम ही चलेगा साथ-साथ question at least जितना जो मैं करवा रही हूं a question वह अच्छे से करना है तब जाके आपका method clear होगा करें स्टाइब क्वेशन देखो क्या कह रहे है find the real root of this by Newton-Raphson method एक चीज़ ध्यान से सुनो Newton-Raphson method के अंदर दो टाइप के question आते हैं एक जिसमें आप roots निकाल रहे हो दूसरे जहां पे आप क्या निकाल रहे हो क्यूब रूट निकाल रहे हो या फिस 1 by 4 पावर निकाल रहे हो ऐसे दो तरहां के question इस Newton-Raphson method के अंदर आते हैं इस वीडियो में हम एक question कवर कर रहे है एकस की पावर 4 माइनस x माइनस 10 नेक्स्ट क्लास के अंदर हम वो path root, nth root, cube root वो वले questions कर रहे होंगे जो playlist में description box में दे रहे हो उस पे click करोगे जैसे वो सारी वीडियोस आ जाएंगी उसको share करके रख लेना कहीं भी ताकि आप regular जाके उसी playlist में नए-ने methods देख पाऊ और अपने subject की त्यारी कर पाऊ ठीके और आप में से जिन्होंने telegram channel जो हैं नहीं किया कर लेना आपको वहाँ update मिलता रहता है जो भी नया method में करवाऊंगी करते हैं स्टार्ट फटाफट से इसके real root निकाल ले है by Newton-Refson method सबसे पहले चीज़ let f of x is equals to x की पावर 4 minus x minus 10 जिसके भी root निकाल ले है उसको f of x ले लो question करते करते हम formula सीखेंगे formula लगसे में नहीं लिखरी question करते करते आपको formula सीखाऊंगे तो formula की टेंक्शन नहीं लेना जिसके भी root निकाल ले है पहले उसको f of x ले लो next step फिर आपने दो ऐसे नमबर ढूणने है जिस पे एक पे answer positive है एक पे answer negative ऐसे ही हमने by section में किया था बाक और दूसरे पे function की value क्या हो negative f of 0 निकाल के देखते हैं बहुत simple है f of 0 निकालेंगे क्या आएगा देखो that is 0 की power 4 minus 0 minus 10 answer is minus 10 that is negative आगे चलते हैं f of 1 1 की power 4 1 minus 10 1 minus 1 minus 10 answer is minus 10 that is negative बहुत simple चीज़ है next चलते है f of 2 के उपर that is f of 2 के उपर क्यों जा रहे हो क्योंकि यहाँ पे भी negative answer आया यहाँ पे भी negative answer आया यह तो मेरे पस negative negative ही आ रहे है मुझे एक negative और एक positive चाहिए होता है यह तो दोनों पे negative आ गया बात नहीं बनी एक और number पे इसकी value चेक करनी पड़ेगी इसलिए मैं 2 पे जा रहे हूँ ठीक है that will be 2 की power 4 minus 2 minus 10 that will be 2 की power 4 यहाँ पे कर दो 2 की power 4 minus 2 minus 10 2 की power 4 is that is कितना हैगा 16 minus 2 minus 10 2 की power 4 16 होता है right that will be 16 minus 2 14 minus 10 answer is 4 that is positive तो f of 1 negative है f of 2 positive है मुझे ऐसे दो number मिल गए जिस पे एक पे negative एक पे positive आ रहे है वो number 1 and 2 है यह चीज़ क्लियर है जितने भी methods अब तक करते आ रहे हैं सबसे पहला step let f of x equals to जिसके root निकालने है दूसरी चीज़ इसमें हम values डाल के देखते हैं 0,1,2 कब तक जब तक ऐसे दो number ना मिल जाए कि एक पे negative एक पे positive तो यहाँ पे 0,1 तो हो नहीं सकते तो कि दोनों पे negative था फिर हमने 2 पे चेक किया क्या आ गया positive एक negative वला उठाया 1 और एक positive वला उठाया that is कौन सा 2 तो मेरा value जो पहली दो number है that is 1 and 2 यह चीज़ क्लियर है पक्का देख लो ध्यान से function की value 1 पे कितनी है minus 10 2 पे कितनी है 4 note कर लेते है function की value 1 पे minus 10 2 पे 4 है सबसे पहले यही दो number ढूणने है जिसमें एक पे answer negative और एक पे positive होगा यह चीज़ क्लियर है ना अब आगे चलते हैं इन number को ढूणने के बाद क्या करना है बहुत simple सी चीज़ बता रहे हूँ बहुत simple हमें एक x note चाहिए क्या चाहिए x note Newton Raphson method के अंदर जब हमने ऐसे दो number ढूण लिए कि एक पे negative एक पे positive आ रहे है फिर हमें एक x note ढूणना है ध्यांस देखना वान और टू थे वो दो number एक पे negative एक पे positive आ रहे है ठीक है वान पे function की value क्या है माइनस 10 टू पे function की value क्या है 4 कौनसी value 0 के जादा पास है बहुत यहां समझना अब यह कुछ निवे neutral option method के अंदर बताया पहले सिर्फ दो value ढूणडी जिसमें एक answer negative आ एक positive आ है बहुत यहा जालते हैं आप देखो 1 पे value क्या है minus 10 टू पे value क्या है 4 function की right इसमें से कौनसी value 0 के जादा पास है वो आपने देखनी है यह number line बनाते हम यहां पे 0 बनाते है that is 1 2 3 4 right minus 1 minus 2 minus 3 minus 4 यहां पे minus 5 minus 6 minus 7 ऐसे करके minus 10 अब मुझे बताओ 4 जादा पास है इस 0 के या फिर minus 10 जादा पास है कौनसा number 4 या minus 10 0 के पास है that is 4 0 के पास है 4 के उपर क्या लिखा है 2 तो x note की value हम 2 लेने वाले हैं step मेंने थोड़ा fast से करा है क्योंकि तीनों method में वही करते आ रहे हैं लेकिन यहां से ध्यान से देखो जब आपने दू नंबर ऐसे ढून लिए कि एक पे आन से negative आ रहे है एक पे आन से positive आ रहे है आप function की values नोट कर लो 1 पे minus 10 answer आ रहा था 2 पे answer क्या रहा था 4 आ रहा था कौनसा number 0 के जादा पास है 4 यह minus 10 अभी देखा 4 जादा पास है उसके उपर जो value डालने पे 4 आ रहा था वो 2 था उसको हम x note ले लेते हैं x note is equal to 2 यह चीज़ क्लियर रहे है पक्का x note 2 क्लियर है अब आगे देखो formula क्या है that is x i plus 1 is equals to x i minus f of x i upon f dash x i this is the formula in newton roughson method यह method में यह formula use होता है note कर लो अब भी use करना सिखाती हू x i plus 1 is equals to x i minus f of x i f dash x i it means derivative f dash का मतलब derivative derivative लेना भी सिखाऊंगे don't worry यह method में आपका derivative का भी use होता है derivative लेने आने चाहिए इसका मैं सिखा दूंगे और main main जो आपको easy चाहिए होंगे इस method के अंदर questions जैसे होंगे वो मैं आपको यहाँ पे note करवा दूंगी ताकि आप इसके questions क लेंगे हमारा formula change होता जाएगा ठीके तो this is the formula Newton Raphson method पहले हमने दो number ढूंडे वहां से x note ले लिया अब आगे चलते हैं ठीके this is the formula अब ध्यांस देखना बहुत ध्यान से x i plus 1 is equals to x i यहाँ पे f of x i क्या होते है जो मेरा यहाँ पे क्या था function था x की power 4 minus x minus 10 अगर यहाँ x थ x i ध्यास देखो f of x तो यह है अगर x की जगा x i आजए तो right hand side x की जगा क्या आजएगा x i minus x i की power 4 minus x i minus 10 10 को कुछ नहीं करना इसके पास तो x i नहीं तो x i की power 4 minus x i minus 10 आगया next देखो f dash x i यहाँ पे f of x यह था तो f dash x क्या होगा ध्यान से देखो derivative कैसे निकालते हैं पावर लिखी है वो आगे लिख दो ठीक है और एक पावर कम कर दो f 4 x cube ध्यान से देखो f of x यह ना इसका derivative निकालना है f dash x यह पावर आगे लिखो एक पावर कम कर दो 4 x cube यहाँ पे minus x का derivative 1 minus 10 इसके पास तो x है ही नहीं उसका derivative 0 ध्यान से देखो पावर आगे एक पावर कम अगर सिर्फ x अकेला है उसका derivative 1 जिसके पास x नहीं उसका derivative 0 4 x cube minus 1 0 लिखने की जुरूरत नहीं है यह f dash x है यहाँ पे f dash x i चाहिए that is x की जगा x i डाल दो बहुत simple है तो यहाँ पे आजेगा 4 x i cube minus 1 यह चीज़ क्लियर है derivative बहुत simple होते है जो यह पावर लिखे उसको आग लिख दो एक पावर कम कर दो चीक है इसकी कोई power नहीं थी simple x था उसका derivative 1 जिसके पास x है यह जिसे 10 के पास x है नहीं उसका derivative 0 यह बन गया मेरे पास यहाँ पे x था x i हो तो यहाँ पे x i हो जाएगा वो मैंने f dash x i यहाँ पे note कर दिया यह चीज़ क्लियर है चलें आगे बहुत simple अब क्या लेंगे lcm लेंगे क्या लेंगे lcm बहुत simple x note 2 मैं यहाँ note कर लेती हूँ बहुत काम की चीज़े आगे चलते हैं बहुत simple simple अब मैंने यहाँ पे values डाली है f की जगा और f dash की जगा values डाली है x i as it is x i plus 1 as it is आगे लिखते हैं बहुत simple अब lcm लेके इसको solve करना है x i plus 1 is equals to x i same note कर रही हो भी मैं x i की power 4 minus x i minus 10 upon 4 x i cube minus 1 यह चीज़ क्लियर है पक्काल से लेंगे आगे अब इसको थोड़ा सा solve कर लेते हैं ताकि हमारी calculations easy हो जाए यह नीचे lcm लेलो 4 x i cube minus 1 का ठीक है यहां ले लेते हैं lcm कोई दिक्कत नहीं है इसके पास नहीं है 4 x i cube minus 1 उपर दे दो x i into 4 x i cube minus 1 जब lcm लेते हैं जिसके पास कोई चीज़ नहीं है उपर दे दो x i के पास है पूरी की पूरी मैंने bracket दे दी minus इनके पास है उपर कुछ देने की जूरत नहीं है लेकिन ये वला minus इन सब के पास अंदर जाएगा ये वला minus इन सब के पास कहा जाएगा अंदर जाएगा minus हो रहे है न ये सारा अंदर जाएगा minus minus x i की पावर 4 plus x i plus 10 जब ये minus अंदर जाते है सारे sign change हो जाते हैं तो यहाँ पे minus x i की पावर 4 plus x i plus 10 बन गया clear है चीज आगे देखो 4 x i की पावर 4 ये x i से multiply हुआ minus x i x i into 1 यहाँ पे minus x i 4 plus x i plus 10 अब वोन क्या हैगा 4 x i क्यूब माइनस 1 थोड़ा सा solve कर लेते हैं ताकि हम जब question करें हमें दिक्कत ना हो चीक है उसके बाद क्या करेंगे बहुत simple minus x i plus x i cancel 4 x i की पावर 4 minus x i की पावर 4 4 में से एक minus हो रहा है that is 3 x i की पावर 4 ध्यास देखो 4 x i की पावर 4 है इसके साथ कुछ ने बता है यह 1 x i की पावर 4 है 4 में से 1 गया 3 x i की पावर 4 plus 10 पोर 4 x i cube minus 1 clear यह चीज तो जब मेरे पास formula आया था यह पास formula क्या था ध्यास देखो that is x i plus 1 x i minus f of x i upon f dash x i यह मेरे पास formula था इसमें values डाली f of x i f dash x i solve करके मैं इस चीज पे पहुँच गई that is कि x i plus 1 is equal to 3 x i 4 plus 10 upon 4 x i cube minus 1 तो हर question में यही करना है step number 1 ऐसे दो number जिस पे negative positive आये ठीके उसमें से जो जिसकी value 0 के पास है उसको x note ले लो और रख दो आगे चलते है step number 2 step number 2 में क्या किया मैंने अपना क्या formula यूज किया यहा फॉर्मला न्यूटन एफसन का इसमें function की value डाल दी function के derivative की L से हम लेके solve किया और इसमें change कर दिया इसमें कोई दिक्कर सो सारी चीज़े आगी x note भी आ गया formula भी रेडी है फटाफट से question स्टार्ट करते है question स्टार्ट हो चुके है पर पहले हमने अपनी चीज़े रेडी कर ली जो हमें question के लिए चाहिए x i plus 1 3 x i की power 4 plus 10 upon 4 x i cube minus 1 करते हैं start बहुत simple है आप देखो इसमें हम iterations निकालते है x note है फिर हम x1 निकालेंगे x2 निकालेंगे x3 x4 कहां तक निकालेंगे जब तक answer same ना आना शुरू हो जाए जैसी answer same आया हम आगे values नहीं निकालेंगे पहले x note आ गया x1 x2 x3 x4 निकालना शुरू करते हैं जैसी मेरे दो answer same आये वहीं अपना काम रोग देंगे और उस answer को final answer declare करते हैं पहले x1 निकालते हैं x note आ आ गया आप क्या निकालेंगे s1 निकालने सबसे पहले देखो ध्यानसे x1 एकसबसे निखलेगा ध्यास देखो मुझे x plus 1 form में चाहिएयोता है किस में एकसबसbour्स 1 form में ठेको x1 को लिख लिक सकते हैं 0 प्लस वन लिख सकते हैं 1 को तो यहां पर आई की जगह आ गया जीरू आ गया बहुत ध्यान सा थेखो टृणी फोर्मला आई प्लस वन寸 फॉर्म में मुझे चाहिए गया है बहुत सिंपल सी या फिर एक और चीज बताऊं अगर X1 हो ना तो यहां पर X1 आता है अगर X2 हो तो यहां पर X1 आता है एक कम वैल्यू आती है ऐसे भी याद कर सकते हो या फिर इसको पूरा फॉर्म बना के भी लिख सकते हो बैं रिपीट कर रहे हूं अगर यहां X1 की वै आके भी सीख सकते हो ठीक है अब 3 X4 X2 की वैलो कितनी है 2 3 इंटू 2 की पावर 4 प्लस 10 अपॉन 4 इंटू 2 की पावर क्यूब माइनस 1 जल्दी से कैलकुलेट करते हैं मैं अभी कैलकुलेट करू फटा फट से 2 की पावर 4 that will be 16 3 इंटू फोड़ा इधर लिखते हूं ताकि आ 3 इंटू 16 प्लस 10 4 इंटू 2 की पावर 3 इस 8 that will be 8 माइनस 1 पहले मल्टिप्ला होता है बच्चे क्या करते है 16 प्लस 10 कर देते हैं नहीं पहले मल्टिप्ला होगा 16 3 दा 48 प्लस 10 नीचे 48 दा 32 माइनस 1 48 प्लस 10 58 32 माइनस 1 that is 31 58 अपोन 31 यहां तक कोई दिखते हैं अब 58 को 31 से डिवाइड करते हैं अपने कैलकुलेटर पर फटा फट से अब ही हमने यहां पर गालकुलेट किया था मैंने इसको डिवाइड किया 58 को किस से 31 से आंसर मैंने यहां पर वही लिख है जो कालकुलेटर पर आ रहा है 1.870967742 अब यहां पर क्वेशन में कहीं भी मैंशन नहीं है कि यह 2 डेसिमल प्लेस तक आंसर 3 4 5 कितनी डेसिमल प् आने चाहिए यहां पर कहीं भी नहीं कुछ भी नहीं लिखा तो हम क्या करेंगे 3 डेसिमल प्लेस तक आंसर निकालेंगे पॉइंट के बाद 3 डेसिमल लिखने वले है 1 2 3 आप में से कुछ बचे आंसर 1.870 ही लिख देंगे नहीं ध्यास रेखो 1.87 तो लिखना है आपको 3 डेसिमल प्लेस तक आंसर चाहिए आप 3 वले के बाद 4 डिजिट चेक करो क्या ये 5 से बड़ है ये 5 से बड़ है तो आपने सिंपली क्या करना है यहां पर 1 इंक्रीज कर देना है यहां पर क्या जाएगा 1.87 वान अंसर आ जाएगा एक सिंपल सी चीज है तो राउंड ओफ क करना सीखो मालों आपको थ्री डेसिमल प्लेस तक आंसर चाहिए राइल फर्स्ट टू तो आपने आज इस नोट कर लिए थर्ड वले के बाद नेक्स्ट वला देखो क्या वो 5 से बड़ा है हां जी वो 5 से बड़ा है 9 नमबर तो यहां पर आपका जो थर्ड डिजिट है उस सीकेंड मेथड के अंदर मैंने जो राउंड ओफ सिखा है उसको चाहिए 1x speed पे देख लो 1.5 पे देख लो बट उस question को साथ साथ करो तभी आपके राउंड ओफ करने की practice होगी बच्चा अंसे लिखेगा 1.870 डिक्कत होगी क्योंकि यह questions ऐसे हैं कि जब तक answer सेम आना शु ठीक है formula भी ठीक है फिर क्यों दिक्कत आ रही है क्योंकि आप calculator से काम ठीक नहीं कर रहे हो यह answer आएगा note 1.871 करने 3 decimal place तक चाहिए ना मैं 2 तक as it is note करूंगी 3rd वले से next देखूंगी 4th क्या 5 यह 5 से बड़े yes वो 9 है तो 3rd वले में 1 increase हो जाता है 1.871 अगर यह 2 होता तो य समझा दिया बाकी सारे में फटा-फट से अब करवा रही हूं calculations भी और formulas भी अब आप अपने calculator से answers अच्छे से निकाल सकते हो clear है चीज आप देखो X1 आ गया अब X2 पर चलते हैं X2 था X1 कितना आया 1.871 यह सेम नहीं है अब हमें X2 की तरफ जाना पड़ेगा चलते हैं फिर X2 की तरफ बहुत easy है अच्छा वो formula क्या था फटा-फट से मुझे बता दो XI plus 1 यहां पे क्या था 3 XI plus 10 4 X cube minus कुछ तो यह formula बना था XI plus 1 का मैंने note कर लिया अब क्या निकालना मुझ X2 X2 को क्या लिखे 1 plus form में लिखे तो X2 को लिख सकते X1 plus 1 कोई भी value निकालनी है उसको plus 1 form में लिखना पड़ेगा 2 कैसे बनेगा 1 plus 1 करके X1 plus 1 I की जगा क्या आ रहे है 1 आ रहे है सब में क्या डाल दो I की जगा 1 डाल दो बहुत simple सी चीज है या फिर जैसे मैंने आपको बत आतीज से 1 1 सारी values आगी ठीके X1 की value क्या है 1.871 डाल दो 3 into 1.871 की power 4 plus 10 upon 4 into 1.871 का cube minus 1 जल्दी से जल्दी सारा फटा-फट सी values निकालो 1.871 की power 4 1.871 की power 3 put करो फिर में इसात answers मैच करना आपको यह 3 बार multiply करने की जुरुत नहीं है इसे मैंने 1.871 लिखा यहां पे आप द देखोगे 3rd row यह 1st row यह 2nd यह 3rd row में 4th button है 3rd row में 4th one इसको प्रेस करो फिर 4 प्रेस करो सीधा आपकी पास 4 power आ जाएगी उसको round off करके लिखना जैसे यहां पर यहां पर यहां रही है मैं बता देते हूं बाक्या आप round off करना 12.25448741 यहां रही है न मेरे पास मैंने 3 5 तु लिखूंगी मैं ठीक है अब 3rd नहीं लिखना है एसे 4th चेक करो 5 यह 5 से बढ़े है नहीं ठीक है 4th नहीं फिर अगला 5 चेक कर लेते हैं 5 5 से बढ़े है यहां पर 1 इंक्रीज होता है that is 5 12.255 आएगा यहां तो आपने 3 तक लिखना है नेक्स चेक करो क्या वह 5 यह 5 स से बढ़ा है तो 1 इंक्रीज होगा यहां पर लेकिन अगर वह नहीं है एक और नेक्स चेक जरूर करना है वह है 8 हाँ वह 5 से बढ़ा है तो भी 3rd डिजिट में 1 इंक्रीज होगा 12.255 मैं फिर से कह रहे हूं सीकेंड मैथड में मैंने हर एक वैल्यू ऐसे राउंड ओफ करा होगे तब ही आपकी कैलकुलेशन्स ठीक होगी ठीक है फटाफट से आप कैलकुलेट करो मैं यहां कर रही हूं आप अच्छे से आंसर मैच कर पाऊगे एक एक वैल्यू मैंने खुद कैलकुलेट करके देख हुई है कोई भी बुक से चीज ऐस सच नोट नहीं है कि बुक मे यह आंसर आ रहा होगा उनी रूल्स से जो मैं आपको एक दो दिन से करवा रही हूं ठीक है इसकी पावर 3 करोगे 3 पावर करके 6.5497 आ रहा होगा यह 4 डिजट क्यों लिया है यह भी आपको समझ आएगा मैंने तीन रूल्स का है न सीकेंड मैथट के अंदर वहीं से उनी रूल से यहाँ पर 4 डिजट लिखना पड़ा मुझे प्लीज वो वीडियो ज़रूर देखना आगे देखो यहाँ पर माइनस वन लिखा मैंने ठीक है अब यह आप यह नोट कर सकते हो उसके बाद आपने पूरा न्यूटन रेफ्शन समझ लिया अराम से बैठके वीडियो भज़ देखे फिर आप देखोंगे राउंड ओफ सब उसी के अकोर्डिंग हो रहा हुआ है चीकए उसके बाद हैको इसको इससे मंटिप्लाइ कीया यह मेरा आंसर आरहा है सिंपल सा और इंको करोगे डिवाइड करोगे फिर आपको राुट ओफ करना पड़ेगा बड़ा सीखना है इसकी सारी सीरीज अच्छे से देखना specially second method वाली वीडियो मैंने एक एक value वहाँ पे round off करके पूरा पूरा calculator वाला answer लिखा यहाँ पे फिर उसको round off करके वहाँ सिखाया हुआ है अच्छे से करना वो चीज़े ठीक है अगर आप अराम से चीज़े calculation cool mind कर रहे हो ठीक है practice की होने चाहिए paper में easily question हो जाते है x3 की value कैसे निकलेगी एक formula था मेरे पास क्या था x i plus 1 3 x i की power 4 plus 10 था यहाँ पे और 4 x i cube minus 1 वाने बद चेक कर लो यही था कोई mistake तो नहीं इसमें देखो आप मुझे क्या चाहिए x3 ठीक है यहाँ पे एक value क्या होती है come 3 x2 का square plus 10 4 x2 का cube minus 1 जितने x i होते है उसकी जगा यहाँ से कम value डालते है 3 चाहिए तो यहाँ पे क्या डालेगा 2 डालेगा 2 की value क्या है 1.856 की power 4 plus 10 power 4 है यहाँ पे upon 4 into 1.856 की power 3 minus 1 clear है चीज़ यह values निकालो putting करो में साथ answer match करो फटा फट चीज़ अब ध्यान से देखो मैं exact answers लिख रहे हूं जो आपके calculators पे आएंगे चीज़के 1.856 की power 4 यह आपके पास आएगा 11.866 और यहाँ पी इसकी power 3 सी यह आएगा यह बहुत important चीज़े है कभी question जो paper match सही होगा अगर आपको calculator से round off करने आ रहे हैं चीज़े उसके बाद जब आप इसको इससे multiply करोगे बहुत इसली आपके answers आएंगे final answer will be 1.856 लो मैंने यहाँ पे लिख दिया अब ध्याज लिखो x2 और x3 की value तो बिलकुल सेम है इसका मतलब question खतम यहीं पे answer हमारा आजेगा that is 1.856 so main चीज formula आना चाहिए formula क्या था x i plus 1 is equals to x i minus f of x i upon f dash x i दूसरी चीज इसमें आपको derivative ज़रूर आने चाहिए तब ही आप यहाँ पे f dash x i put कर पाओगे इनको solve करके आप values डाल डालके value नहीं काल सकते हो calculator से round off करना आना बहुत बहुत ज़रूरी है यह important part है इसका link secret method का मैं बार बार बोल रही हूँ आप मैंने एक एक value को discuss किया हुआ है कि calculator पे answer है points में यह करो calculator पे answer है notebook पे क्या note करना है calculator पे answer है round off के notebook पे यह आएगा यह जो अपने notebook पे लिखना है calculator से इसी ने आपका answer decide करना है तब ही answer सेम आने शुड़ूंगे अगर आप ठीक round off कर रहे हूँ चिक है I hope you like this video in neutral option method में मैं आपको एक बार derivatives बता देती हूँ फिर हम उसके बार इसको complete हो गया फिर तो ठीक है न चले फिर Pth root वाले questions भी है वो next part में आपको देखने को मिलेंगे derivatives देख लो अगर आपके पास किसी polynomial का है मालो इसका आपने derivative निकाल ला है तो 3 आगे एक power कम कर दिया इसमें 2 आगे एक power कम कर दिया इसके पास x नहीं है derivative 0 बीच में जो sign है वो वही रहते है ये इसका derivative है अगर ये f of x है तो ये f dash x है ठीक है उसके बाद अगर आपके पास questions में cause x आएगा तो उसका derivative क्या है that is minus sign x और अगर sign x आजे उसका derivative क्या है cause x ही है सारे rules मैं telegram channel पे आज share कर दूँगी पता जिस दिन आपको ये video मिलेगी उस दिन telegram channel पे मैं इस सारे rules share कर दूँगी so that आप बाकी questions भी easily कर पाओ ठीक है derivative आना बहुत ज़रूरी है तभी आप f dash निकाल पाओगे और question कर पाओगे और ये important है method इसको करना ही है अच्छे से I hope you like this video and round off करना सीख लोगे अब उस video से secret method वाली से और easily questions कर पाओगे If you like this video do like, share, comment and subscribe to my channel which is dreamman and telegram channel को join कर लेना अगर अब इतक नहीं किया ताकि आप formulas देख के note कर लेना बाकी questions भी इसके आप practice कर पाओगे जैसे आज मैंने ये method करा दिया अपनी बुक से इस method के 2-3 questions भी लगा लोगे ये method ओके आपको अच्छे से आ जाएगा Thank you so much for watching